नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विनी, मघा, मूल, अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती ये छह नक्षत्र गंडमूल नक्षत्र कहलाते हैं। जब कोई बालक इनमें से किसी भी नक्षत्र में जन्म लेता है तब उसकी शांति कराई जाती है। बच्चे के जन्म से सत्ताईसवें दिन जब उसका जन्म नक्षत्र आता है तब शांति पूजा कराई जाती है। अगर किसी कारणवश उस समय गंडमूल नक्षत्र की शांति पूजा ना कराई जा सके तब बच्चे के जन्मदिन के आसपास ये पूजा करा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि February 2023 में गंडमूल नक्षत्र की तिथियां क्या रहेंगी, दिन, दिनांक व नक्षत्र क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी गंडमूल नक्षत्र तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। February 2023 में गंडमूल नक्षत्र की तिथियां इस प्रकार रहेंगी। गंडमूल योग बनेगा 5 February 2023 दिन रविवार को दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट पर, नक्षत्र रहेगा श्लेषा। अंत होगा 7 February 2023 दिन मंगलवार को शाम के पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर, नक्षत्र रहेगा मघा। इसके पश्चात गंडमूल योग बनेगा 15 February 2023 दिन बुधवार को सुबह दो बजकर दो मिनट पर, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा। अंत होगा 16 February 2023 दिन गुरुवार को रात के दस बजकर तिरपन मिनट पर, नक्षत्र रहेगा मूल। इसके पश्चात गंडमूल योग बनेगा 23 February 2023 दिन गुरुवार को शाम के चार बजकर पचास मिनट पर, नक्षत्र रहेगा रेवती। अंत होगा 25 February 2023 दिन शनिवार को सुबह तीन बजकर सत्ताईस मिनट पर, नक्षत्र रहेगा अश्विनी। ये वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।